दोस्तो बोली बूड के फेमस डायरेक्टर टी रामा राओ का जनम 1938 में आंदर प्रदेज में हुआ था इनकी पतनी का नाम लच्छमी पारवती था इन्होंने बतोर निवदेशक अपने करियर की सुरुआत की थी दोस्तो टी रामा राओ के डारेक्शन में बनने वाली पहली मूवी आती है 1989 में लोग पर लोग इसमें जितेंदर जया परदा और हमजद खान देखने को मिले थे इस मूवी का बजट एक करोड दस लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई दो करोड पैतालिस लाख की अगली मूवी आई 1989 में जुदा आई इसमें जितेंदर देखा आसोक पुमार देखने को मिले थे इस मूवी का बजट एक करोड रुपे था इंडिया में इसकी कमाई दो करोड पच्चिस लाख की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने पांच करोड का कलेक्शन किया अगली मूवी आती है 1980 में मांग भरो सजना इसमें जितेंदर रेखा मौसमी चटरजी देखने को मिले थे इस मूवी का बजट एक करोड बीस लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई दो करोड पचास लाख की हुई और अगली मूवी आती है 1981 में ये की भूल इसमें ज इतेंदर सवाना आजमी रेखा देखने को मिले थे इस मूवी का बजट पचासी लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई दो करोड थीस लाख की हुई और पूरी दुनिया में इस मूवी ने 445 करोड रुपे का कलेक्शन किया और ये मूवी बोक्स ओपिस पर हिट हो ग किया और मूवी बोक्स ओफिस पर हिट हो गई अगली मूवी आई 1982 में ये तो कमा लो गया इसमें ओम सिपूरी कमल आसन पूनम डिनलो बिजे अरोड़ा देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 85 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 1 करोड 10 लाख रुपे की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 1 करोड 30 लाख का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओफिस पर एवरेज रही ती रहमा राओ जी की अगली मूवी आती है 1983 में अंदा कानून इसमें रजनी कांत एमा मालेनी अमताब बच्चा रिना रोई देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 2 करोड 30 लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई 5 करोड की हुई और पूरी दुनिया में इस मूवी ने 10 करोड का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओपिस पर हिट हो गई इस मूवी का बजट था 2 करोड रुपए इस मूवी ने इंडिया में इसकी कमाई 8 करोड 28 लाख रुपए और मूवी बोक्स ओपिस पर हिट हो गई अगली मूवी आती है 1984 में ये देश इसमें जितेंडर कमल आसन जीनत अमान देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 75 लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई 80 लाख रुपए की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 1 करोड 45 लाख रुपए का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओपिस पर फिलोप रही अगली मूवी आई 1984 में मुझे इंसाब चाहिए इसमें मितुन चक्रबरती रेखा आती अगनी ओत्री डेनी देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 1 करोड 25 लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई 2 करोड 90 लाख रुपए की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 5 करोड 15 लाख का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओपिस पर सुपर इट हो गई अगली मूवी आती है 1984 में जोन जानी जनारदन इसमें रजनी कांत रती अगनी ओत्री पूनम डिलो देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 1 करोड 10 लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई 65 लाख रुपए की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 1 करोड 5 लाख रुपए का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओपिस बर फिलो पर रही अगली मूवी आई 1985 में हकीकत इसमें जितेंदर जया परदा राजबपर देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 1 करोड 80 लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई 70 लाख रुपए की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 1 करोड 25 लाख का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओपिस पर फिलो पर रही अगली मूवी आई 1986 में नसीब अपना अपना इसमें रिसी कपूर फरानाज रादिका अमरीज पूरी सीमा देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 1 करोड 50 लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई 85 लाख रुपए की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 1 करोड 35 लाख रुपए का कलेक्शन किया और मूवी बोक्स ओपिस पर फिलो पराई टी रामा राव की अगली मूवी आती है 1986 में दोस्ती दुस्मन इसमें जिते अंदर रजनी कांथ पूनम दिल्लो किमी काट कर रिसी कपूर देखने को मिले थे इस मूवी का बजट एक करोड 35 लाख रुपय ता, इनडिया में इसकी कमाई 2 करोड 45 लाख रुपय की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने टीन करोड 65 लाख रुपय का कललेक्शन किया और एम गली मूवी बॉक्स औपिस बर हिट हो गई अगली मूवी आती है 1986 में नाचे मही उरिष में सुधा चंदरन सिका सुमन और अरुमा इरानी देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 25 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 40 लाख रुपे की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 70 लाख रुपे का कलेक्शन किया और ए मूवी बॉक्स अपिस पर एबरेज रही अगली मूवी आती है 1986 में सदा सुआगन इसमें जितेंदर रेखा गोविंदा अनुरादा पटेल अरुमा इरानी देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 1,65 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 2,60 लाख रुपे की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 4,30 लाख रुपे का कलेक्शन किया और ए मूवी बॉक्स अपिस पर एबरेज रही टी रामा राव की अगली मूवी आती है 1987 में संसार इसमें राज बबर अन्पम के रेखा अनुराई रानी देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 80 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 2,75 लाख रुपे की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 5,15 लाख रुपे का कलेक्शन किया और ए मूवी बॉक्स अपिस पर हिट हो गई अगी मूवी आती है 1987 में इंसाफ की पुकार इसमें जितेंदर दर्वेंदर अनिता राज बानु प्रिया देखने को मिले थे इस मूवी का बज़ट 1,50 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 3,50 लाख रुपे की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 6,85 लाख रुपे का कलेक्शन किया और ए मूवी बॉक्स अपिस पर हिट हो गई अगनी मूवी आती है 1988 में खत्रों के खिलारी इसमें संजेदत मादुरी दिच्छी चंकी पांडे दर्वेंदर देखने को मिले थे इस मूवी का बज़ट 1,75 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 2,5 लाख रुपे की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 3,75 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एंडिया में इसकी कमाई 1,45 लाख रुपे की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 2,65 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एंडिया में इसकी कमाई 1,45 लाख रुपे की हुई मजबूर इसमें सनी देबल जया परदा जितेंदर फरानाज प्रेम चोपड़ा देखने को मिले थे इस मूवी का बजट दो करोड़ दस लाख रुपए था इंडिया में इसकी कमाई एक करोड़ असी लाख रुपए की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 3,45 लाख रुपए का कलेक्शन किया और एंडिया में इसकी कमाई एक करोड़ पचास लाख रुपए की हुई और पूरी दुनिया में इस मूवी ने 2,35 लाख रुपए का कलेक्शन किया और एंडिया में इस मूवी ने 3,22 लाख रुपए का कलेक्शन किया और एंडिया में इस मूवी ने 3,22 लाख रुपए का कलेक्शन किया और एंडिया में इसकी कमाई एक करोड़ असी लाख रु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पीस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगली मूवी आती है 1993 में मुकाबला इसमें वोविंदा कर्शिमा कपूर आदित पंचोली भरानाज अरुणाईरानी और शक्तिकपूर देखने को मिले थे इस मूवी का बजट दो करोड़ पचास लाक रुपय था इंडिया में इसकी कमाई तीन करोड पस्पन लाख रुपय की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने छे करोड़ रुपय का कलेक्शन किया और एमूवी बोक्स अपीस वर एविरेज रही टीर आमारओ की अगली मूवी आती है 1994 में मिष्टर आज अगली मूवी आती है 1995 में रावन राज इसमें मितुल चक्रवर्ती, मदू, आदित, पंचोली, परेस, रावर, जोनी, लीवर, शक्तिकपूर देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 2 करोड 50 लाख रुपे था, इंडिया में इसकी कमाई 5 करोड 22 लाख रुपे की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 7 करोड 31 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एं मूवी बोक्स ओपिस बर हिट हो गई इस मूवी का बजट 3 करोड रुपे था, इंडिया में इसकी कमाई 4 करोड 87 लाख रुपे की हुई पूरी दुनिया से इस मूवी ने 6 करोड 89 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एं मूवी बोक्स ओपिस बर एवरेज रही अगनी मूवी आती है, 1996 में जंग इसमें मितुल चक्रवर्ती आजेदेवन आदित बंचोली सुजाता मैता रंबा देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 4 करोड 50 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 6 करोड 2 लाख रुपे की हुई और पूरी दुनिया से इस मूवी ने 10 करोड 35 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एं मूवी बोक्स ओपिस बर एवरेज रही इस मूवी का बजट 1 करोड 25 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 94 लाख रुपे की हुई और पूरी दुनिया में इस मूवी ने 1 करोड 63 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एं मूवी बोक्स ओपिस बर फिलोप रही टी रामा राओ की अगली मूवी आती है 2000 में बुलंदी इसमे अनिल कपूर रेका रजनी कांत रवीना टंडन और रुपे रुपे शक्ति कपूर देखने को मिले थे इस मूवी का बजट 7 करोड रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 4 करोड 40 लाख रुपे की हुई और पुरे दुनिया से इस मूवी ने 7 करोड 80 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एं मूवी बोक्स ओपिस बर डिजाश्टर रही इस मूवी का बजट 3 करोड 50 लाख रुपे था इंडिया में इसकी कमाई 11 लाख की हुई और पुरे दुनिया में इस मूवी ने 25 लाख रुपे का कलेक्शन किया और एं मूवी बोक्स ओपिस बर डिजाश्टर रही तो दोस्तो आज हमने बोली बुट के फेमस डारेक्टर टी रामाराओ के डारेक्टिंग करियर के बारे में जाना आए दोस्तो आपको टी रामाराओ के डारेक्शन में बनी काउन सी मूवी सबसे ज़्यादा आपकी फेवरेट मूवी है कमेंट बोक्स में जरूर बताए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नवशकार